नमस्कार मैं हूँ मैं यूरिका और आप देख रहे हैं विएनेम टीवी विएनेम टीवी के विशेश बुलेटिन में आप सब इप्योर्स का स्वागत है देश दुनिया और शेहर जिलों की खबरों से पहले आईए आपको रूब रूख राते हैं कोरोना के आंकडों से देश भर में और साथ ही विदेशों में भी कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है विशों में कोरोना के अब तक 12 करोड 15 लाग से जादा मामले दर्च हो चुके हैं वहीं भारत में ये संख्या 1 करोड 14 लाग 60 हजार को पार कर गई है गुजरात में अब तक 2 लाग 805 हजार कोरोना केस बढ़ने पर सरकार के माथे पर खींची चिंता की लगीर फ्रधान मंत्री ने लिए मुख्यमंत्रियों की बैठक बड़ोद्रा की खानपूर में एक सप्ताह में 47 कोरोना केस से हाहाकार गाउं में स्वयम हूँ लॉकडाउन और कोरोना सर्वे में जुड़ने पर शिक्षकों को आपती सरकारी शिक्षकों ने किया फिरोद देश में बढ़ रहे कोरोना वाइरस के केस फिर से सरकार की नीद उड़ा रहे हैं ऐसे में अब सरकार फिर एक बार कोरोना संक्रमन रोकने के लिए ठोस कदम उठानी के लिए विवश है देश में कोरोना वाइरस के लगातार बढ़ते मामलों ने केंदर सरकार की टेंशन बढ़ा दी है आगे की रणनीती पर चर्चा के लिए वर्धान मंतरी नरिंद्र मोधी ने आज मुख्यों मंतरियों की बैठक ली हालांकि इस बाठक में पर्चिम मंगाल की मुख्यों मंतरी ममता बैनर जी और चतिसगर के सीम भुपेश बगहिल शामिल नहीं हुए वीडियो कॉन्फरेंसिंग की जरे बाचीत करते हुए पियम मोधी ने खा कि हमें हर हाल में कोरोना महामारी को हराना होगा और इसके लिए मास्क को लेकर गंभिरता अभी भी बहुत जरूरी है देश में वैक्सिनेशन की गती लगातार बढ़ रही है और हम एक दिन में 30 लाख लोगों को वैक्सिनेट करने के आंकडे को भी पार कर चुके हैं लेकिन इसे साथ ही हमें वैक्सिन की बरबादी की समस को बहुत गंभिरता से लेना होगा पियमोदी ने राज्यों को पांच मंत्र दिये हैं जिसमें दवाई भी और कडाई भी का पालन करने को कहा है आर्टी पीसिया टेस्टिंग बढ़ाने को कहा है माइक्रो कंटेंट्मेंट जोन बनाने पर जोर दिया है वैक्सिन लगाने पाले केंद्रों की संख्या बढ़ाने के निर्देश दिये हैं और वैक्सिन की एक्सपाइरी डेट का भी ध्यान रखने को कहा है कि कई जगह देखने को मिल रहा है कि मास्क को लेकर अब स्थानिय प्रसासन द्वारा भी उतनी गंभीरता नहीं दिखाई जा रही मेरा आग अधर्ताल, उनकी समीक्षा की जानी आए और उन दिक्रतों को सुलजाने जाना ये मैं समयता हूं वरतमान में बहुत आवश्चत है कि ये मंतन का विश्य है कि आखिर कुर्सक्षेत्रों में ही टेस्टिंग कम क्यों हो रही है कि खों ऐसे ही में टिकाक्रण भी कम हो रहा है मैं समझता हूँ कि ये गुड गवननस की परिशा का भी समय है हमें जहां जरूरी हो और ये मैं आगरपुर्व कहता हूँ माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाने का विकल भी किसी भी हालत में डिलास नहीं लानी चाहिए इस पर बड़े आगरव से काम करना चाहिए हर संक्रमित व्यक्ति के कॉंटेक्स को कम से कम समय में ट्रेक करना और RT-PCR टेस्ट रेट सत्तर प्रतिसत से उपर रखना बहुत एहम है हम ये भी देख रहे हैं कि कई राज्यों में रेपीड एंटिजेन टेस्टिंग पर ही ज्यादा बल दिया जा रहा हूँ और उसी भरों से गाड़ी चल रही है जैसे केरल हैं, पुरिचा हैं, 36 गड़ हैं, यूपी हैं मुझे लगता है कि इसमें बहुत तेजी से बदल की जरूत हैं इन सभी राज्यों में, मैं तो चाहता हूँ देश के सभी राज्यों में हमें आर्टी, पिसीटी, टेस्ट और बढ़ाने पर जोड़ देना होगा एक बात जो बहुत ध्यान देने वाली हैं, वो ये कि इस बार हमारे टियर टू और टियर थ्री शहर जो शुरू में प्रभावित नहीं हुए थे, उनके आसपास के ख्षेतर प्रभावित जादा हो रहे हैं, देखिए इस लड़ाई में हम सफलता पुबग बच पाए हैं, उसका एक कारण था, कि हम गाउं को इससे मुक्तरक पाए थे, लेकिन टियर टू, टियर थी सिटी पहुचा, तो इसको गाउं में जाने से देर नहीं लगेगी, और गाउं को समालना हमारी ववस्ताएं बहुत कम पढ़ जाएगी, और इसलिए हमें छोटे शहरों में टेस्टिंग को बढ़ाना होगा, निश्चित तौर पर इस लड़ाई में वैक्सिन, अब एक साल के बाद हमारे हाथ में एक हत्यार आया है, यह प्रभावी हत्यार है, देश में वैक्सिनेशन की गती लगातार बढ़ रही है, हम एक दिन में तीस लाख लोगों को वैक्सिन करने के आकड़े को भी एक बार तो पार कर चुके हैं, लेकिन इसके साथ ही हमें वैक्सिन डोसिज वेस्ट होने के समस्या को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए, इस संक्रमन के फैलाव को रोकने के जो मुलभूत कदब है, जैसा मैं कहता हूँ, दवाई भी और कड़ाई भी, मास पहनना है, दोगेश की दूरी बनाए रखना है, साफ सफाई का अध्यान रखना है, परसनल हाईजिन हो या सोशल हाईजिन, पूरी तरह उसको बल देना पड़ेगा, ऐसे कई कदमत जिस पि पड़ोद्रा निकट के खानपूर में पिछले कई दिनों में लगातार कोरोना वाइरस पॉसिटिव के केस दर्ज हो रहे हैं, जसके चलते खानपूर गाउं को स्वयंभुरूप से 25 मार्च तक बंद कर दिया गया है, देशवर में कोरोना ने फिर से अपने पैर पसारना शुरू कर दिया है, जिससे गुजरात राज भी अच्छूता नहीं है, बड़ोद्रा में भी कोरोना वाइरस के केस चुनाव और शिपजी की सवारी जैसे धार्मिक आयोचनों के बाद तेजी से बढ़ रहे हैं, और ना सिर्फ शेहरी इलाकों में बलकि ग्रामिन इलाकों में भी इसका असर देखने मिल रहा है, बड़ोद्रा के सेवासी निकट के खानपूर गाउं में पिछले चार दिनों में 35 से 40 कोरोना पॉजिटिव केस एक ही गाउं में पाए गए हैं और एक बुजर्ग व्यक्ति की कोरोना से मौत भी हुई है, ऐसे में ग्राम जनों ने स होस विपस्था नहीं की गई है, मामले पर मेडिकल ऑफिसर से पुछताच करनी की कोशिश करने पर वो कैमरे से बचते हुए नजर आए कर मारे साथ तुमारी नगीति हो यह जिल्ला पंचायत मुखे जिल्ला आरोग्या धिकारी पासे जटों से एक पासे तुमारी अगुछताच से आए बड़ोदरा तालुकानू खानपूर गाम छे अत्यार हैं आप फोटी सेवन केस थे हैं पने अमा थी एक डेड़ थायू चे गईकाले एटले अत्यार हैं फोटी सिक्स लाइव केस थे हाल मा सर कई रीते साउच जी ना पगला लेव मा अवा छे पटेल फरिया मा 35-37 केस थे पटेल फरियू बन कर दीदू छे गाम नी जायर संस्ताओं मा मंदेर के दुकान हो हुआ ये बद्धू जम्य बन कराई दीदू छे ने संपूर रीते अने लॉक कर्यू छे प्रसासन द्वारा जे पन अत्यारे करा छे खान्टू ग्राम पंचाय तच करा छे एक तरीस तारिक लगेंनों में नक्की करियू छे अत्यारे जे कोई प्राइवेट मा करी नायो हुआ और जे जाहिर मा ना जनावे एक इसनी अमने न थी खबर कोरोनमा हमारी के दोरान सरकारी स्कूलों के शिक्षकों से काफी कारवाही कराई गई थी और अब फिर पार कोरोना के केज बढ़ने पर शिक्षकों को सर्वे की कारवाही सौपी जानी है जिससे शिक्षक नारास है सरकारी शिक्षकों को सरकार की और से कई तरह के काम दिये जाते हैं फिलहाल ओनलाइन पढ़ाई के साथ साथ छात्रों की ओफलाइन परिक्षाई ली जानी है, साथ ही शिक्षकों को जनसंख्या गिंती की जिम्मेदारी भी दी गई है, और अब कोरोना सर्वे की कारवाही भी शिक्षकों को सौंपी जाने वाली है, जिस से शिक्षकों में सुधी सिख्षक वोए कोरोनाकार दर्मियान सतत ने सतत सर्वेजेवी कामगीरियों करी छे अमारी फरजम आवे छे अमे कामगीरी करी परन्तु दुखनी वाते छे के छिल्ला एक मैना छी चुटनी पंद द्वारा इएपिक डाउनलोड करवानी कामगीरी गई काल थी वस्ति अमारू क्या हू एवू छे के मात्र सिख्षकों सामाटे औने एके चार-चाल कामगीरियों माँ सिख्षक पोता नहीं कामगीरी निष्ठाथी करी नसी सकतो बीजू के परिक्षा जेवी महत्वनी कामगीरियों आजे बाड़कों ना 22 चेड़ा थे रहा एवू मने लागे मांने मेर शाहिब कमिशनर शाहिब आमारा राव साहिब पन्वड़ोध्रा माट छे तो यह विनंति करवा मागू छू कि आवी कामगीरियों मात ही आमने बाकात राखो आको पछी अमने कोई पण एक प्रकानी कामगीरी सोपो मूड आमारी जे भरती थाई जया सिक्षन कारियों आपपा माते एक छिला एक परश्थी नहीं पण अवर नवर अम्य जो इह सिए अपान नहीं आपका प्रद्द राज़ान निवी शिप्सन नीटी आपी छे एनि अ प्राथ्मिक सिक्षण ने जो आरी ते खटम करी नाखवामा आउसे तो आपनों देश क्यारे आगडवधी सक्षे नई तो मारी नम्रविननती छे के सिक्षकों ने तेमनूं मुड पायानू काम करवा दो और आवी कामगिरियों थी मुक्त करो लगबग सुक्रवान ना रोज अमें मान्य मेर साहिब ने आवेदन पत्र आप्पा जाई रहा चीए अमारा सास्नादी कारी ने पन आवेदन पत्र आप्पा जाई रहा चीए बस हमारी मागनी एकच छे के जो ए मूड सिध्धान तो छे शिक्षक नी भर्ति सामाटे तो यहनू काम जे मूड कारिया चे इसक्रम में एनपी एसस द्वारा डभोई वाकुडिया रिंग रोड पर कवी प्रेमानंद प्राथमिक स्कूल को आधूनिक टेक्नोलोजी से सजाया गया है ताकि हर वर्क के बच्चों को अच्छे सिच्छा प्रदान की जा सके आधूनिक शाड़ा बनावा मावी जे अहीं रमत गमत ना साधनों पन मुकवा मावी जे जे थे करें बाड़कों पोताना स्पेर टाइम नी अंदर रमत गमत करवा मावी जे पार्किंग नी विवस्ता ओपन स्पेस पन इटलू मुटू जे इना कांई पन रमत गमत करावी हुआ तो एवा टाइम नी अंदर रमत गमत पन फूल थाये हुँजे विविद रमत गमत पन साधाव जवराथ करवा मा जा तबकक का वार खाल मा कोरोना काड़नी अंदर बले विद्धियार्थियों उन्छिया वोछी जे अनव विद्धियार्थिवना गरेथित चिक्षन आप्पाम आवे जे ओनलाइन चिक्षन आप्पाम आवे जे परन्तु आ शाड़ा नू अत्तियर आपड़ा जो एक मुलाकात ले रहा जी है जिया शाड़ा आप जोई रहा जो तेरीते खुब आधुनिक बनावा मावी जे और यह या डिजिटल प्लेट्फों आप्पाम आवे जे बाड़ा कोने नगर प्रात्मिक शिक्षन समिती संच्यालीत कवी प्रेमानन प्रात्मिक शाड़ा अहीं कुल चाओद रूम छे अने दरेके दरेक रूम स्मार्ट क्लास से एटले आपड़े आईया स्मार्ट बोड चे प् समार्ट क्लास से और बाड़को आ नवी टेक्नोलोजी साथे या खुबत सारो अभ्यास करी शके एवो आ प्रतम प्रायास नगर प्रात्मिक शिक्षन समिती नो शे तमाज मा एक सरकारी शाड़ा नी जे इमेज एपन खुब बदलाई छे और जे थी करीने आजु-बाजु समार्ट क्लास से और बाड़को आ नगर प्रात्मिक शिक्षन समिती ने एक सो ने वी स्कूल शे ने एक सो ने वी स्कूल मा तमाम जग्या उपर स्मार्ट क्लास से गुजराच सरकार शिक्षन विपाग नी जिन्यान कुझ प्रोजेक अंतरगत स्मार्ट क्लास अमोने मलेला छे और नगर प्रात्मिक शिक्षन समिती द्वारा वडोद्रा म्यूंचिपल कॉर्पोरेशन ने ग्रांट मा ते यम बन्ने रिते स्मार्ट क्लास तमाम स्कूलों अन्दर छे परियाप्त सेंख्यानी अन्दर न थी तिया आ वर्षे आमें पूरा करी देशू नगर प्रात्मिक शिक्षन समिती में तमाम स्कूलों मा छेल्ला त्रण वर्ष्ती फायर सेफ्टी नी सुविदा उपी करवामा आवी छे अमना फायर डिपाड्मेंट द्वार इंस्पेक्षन करियो नियमा जेक्षती लागी यह त्यारे तमाम स्कूलों उपर काम चालो छे अन्दर 31 मार्च पहला काम पूर्ण करिया अमें एनोसी मेलवाना छी तमाम स्कूलों नी अंदर वाटर आर्वर्ष्टिंग नी सुविदा पन उपलबदा छे अब जुश्व संक्रमन फैलने का डर लोगों को सता रहा है बडोद्रा के नड़ुभाई सरकल दिकट ट्रीविया कंप्लेक्स में पैथो केर पैथोलेजी लेबरोटरी है जहां कोरोना के मरीज अपना टेस्ट करवाने आते हैं कोरोना वाइरस फिर एक बार देश फर्वे से रुठा रहा है ऐसे में श्रीविया कंप्लेक्स के दुकानदार लैबोरेटरी तवारा किये जा रहे हैं कोविड गाइडलाइन्स के नियमों के उलंखन से परिशान हैं यहां टेस्ट करवाने आने वाले लोग सोशल डिस्टनसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं और उनके आने जाने के लिए अलग से लिफ्ट की भी विवस्था नहीं है ऐसे बे ट्रीविया कंप्लेक्स के दुकानदार कोरोना संक्रमन की देश्चत में जी रहे हैं पूरान आप गाईडलाण हो गया पूर्व नहीं क्या अ हैं तमस अम्हें आप नहीं किप्ता बेसंटेंग्या गाता अल्ड बेत क्थाएफिय लीविका नहीं को ज़कू यह पुरा Investments चे जेडने impeachment यहां नहीं के लिए हैं नहीं हैं एक तकलीप पड़ेंगे रेंगा हुँआ से कॉरोणान फोल एजन इसा पाल को से पार से तमा यह थो ड़ा ज़ा ज़ुआ है इस पामले लेबरेटरी के डॉक्टर से पूछे जाने पर उन्होंने लीपा पोती की कोशिश करते हुए कहा कि आने वाले कुछ दिनों में वो व्यवस्था को सुचारू करतेंगे कॉम्पलेक्स नी कॉमन पांट लिप्ट हो छे पेशन्ट कोई भी लिप्ट वापरी शाक है अमें मास्क पेरवानू कहिए सेनिटाइजर आपिए अन्य सोश्यल डिस्टंसिंग नूँ पालन करवा माटे कहिए अमें पूरे पूरो ट्राइक करिए चेक सोश्यल डिस्टंसिंग नूँ अंदर कुर्सियों भी यही तेज गोठवे लिछे क्या चार-चार फूट नूँ अंतर जड़वाए साइब हमें पूरे पूरो ट्राइक करिए चिए पूरे पूरो ट्राइक करिए चिए के बद्धित गाइडलाइनों जड़वाए तमारी ओपिस ने बारे जे एक साथे एक सीप छोडी ने बेसवान हुआई चे त्या अगड़ी को इवित ना बेठा गादी साहिब हूँ तो पूरे पूरो प्रायत्ना करूचू पन अवे प्रायत्ना करते ने जवाबदारी भी चाहिए साहिब पेशन्ट होनी और दरेक मानसनी पोता ने भी जवाबदारी हुए ने हमें तो अमारे गाइडलाइन पार प्रमाने लखी दहिए दरेक के फॉलो करूँ ये भी दरेक ना मानसनी भी जवाबदारी हुए ने तो तमारा तरतीक सु मार्किंग करवा माहाद्यो चै क्या हं यां यां वारा कुंडडासता शेत करूँ के वो माहाद्यर Tag साहिफ दांवी हुख नंю मंदार ने अंध्यार साहिवा विए नमें वक्त है एक चोड़ से ब्रेक का लेकिन आपको कहीं नहीं जा रहा है क्योंकि ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला लगातार यूहीं बदस्तूर ज़र रहेगा जब बच्चा लिखना हम शुरू करता है तो लिखना डायरेक्टली शुरू कर देता है कि उसके पहले उसकी कुछ स्किल्स के ओपर काम किया जाता है लिखने की जो स्किल है राइटिंग स्किल है उसमें दो थिंग्स इनवार्ट है एक तो अपने बॉड़ी के मुवमेंट्स और दूसरा क्या लिखना है देखिए रविवार सुबह 11 बजे VNM TV Kids YouTube चैनल पर और VNM TV Facebook पेज़ पर शहर के पहले VNM Kids चैनल को सब्सक्राइब करें और सराहे बच्चों की कला को लॉकडाउन के दौरान हमने बहुत सारी रेसिपीस ट्राइ की है कुछ रेसिपीस हमने मौडिफाई भी की है ठीक उसी तरह से हमने भी आपका पसंदीदा शो आपकी रसोई मौडिफाई किया है और उसे हम लेकर आए हैं एक नए रूप में जहां आपको अपनी रेसिपी खुद ही शूट करनी है लेकिन आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि जब आप अपनी रेसिपी मौडाई के जरी शूट कर रहे हैं तो वो शूट आपको होरिजॉंटली करना है और दूसरा अपनी रेसिपी के बारे में खुद ऑन स्क्रीन हमारे दर्शकों को कुछ बताना भी है ताकि हम आपको और आपकी जाइकेदार रसोई को सभी के रसोई तक पहुंचा सके तो इंतजार किस बात का फटाफट वीडियो शूट करके स्क्रीन पर दिखरे नंबर पर हमें जरूर भेजे NPSS संचालित सरकारी स्कूल के दो शिक्षक प्रेब संबंद के चलते पिछले कई दिनों से फरार है इन दोनों शिक्षकों को बड़ोतरा महानगर पालिका के नव नियुक्त मेयर के और रोकडिया ने ततकाल निर्देश से सस्पेंड कर दिया है सस्पेंशन के बाद भी दोनों शिक्षकों पर इंकोवाईरी जारे रहे की जिस पर जानकारी दी NPSS के शाषन अधिकारी धर्मेंदर सींचुडास माने सस्पेंड करेल छे इंकोईरी रिपोर्ट बाद वदू आगल निकारिवाई करों आउशन युनाइट स्टेट साइड डेलिगेशन ने वडुद्रा महानगर पालिका का दोरा कर अधिकारियों संग कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचारों का आधान पतान किया युएस से आई डेलिगेशन ने आज वडुद्रा महानगर पालिका की मुलाकात की युएस कॉंसलेट जनरल सर्विस से मिस्टर हैरोल्ड और गुजरात की कोडिनेटर संगीता तनीजाने बीमसी के सिटी एंजिनियर सेलेश मिस्टरी और विभिनविभागों के एडिशनल सिटी इंजिनियर के साथ वैठक की जिसमें एन्वार्मेंट टीम के कमर्शियल ओफिसर ने इंटरनाशनल लिवल पर टेकनोलोजी सबंदत चर्चा अधिकारियों के साथ की जिसमें पानी ट्रैनेट सोलिडवस्ट मेनेजमेंट समेत के मुद्धों पर विचारों का आदान प्रदान किया गया युएस कॉंसिलेट तरफ थी एन्वार्मेंटल टीम एच है तेमा थी कमर्शियल ओफिसर मिस्टर हैरोल ब्रेमेन करीने आवाए शे ने मिस साथे आपर त्या गुजरात ना हैमने एक कोडिनेटर कमर्शियल एक्टिविटी माटेना कोडिनेटर के जे एन्वार्मेंट टी अने युएस कॉंसिलेट चाते ना जे इंटरनेशनल लेवल उप पर टेक्नोलोजी अलग लग होये वाटर छे वेस्ट वाटर छे सॉलिड वेस्ट छे अत्यारे खासकरी ने नेशनल लेवल उप पर एम्बेंट आयर क्वालिटी ना जे प्रोजेक्स आपण करी राया छे 15 इन फाइनांस कमिशन मां एपन एक वीशे ही छे के जे मां सेर ना एन्वार्मेंटलनेस मजबुत बनावा मांटे एनी क्वालिटी सुधारवा मांटे जे पन काईक टेक्नोलोजी होये अवेलेबल तो मां अपणा नॉम्स ने साथे संगत सु संगत करी पाने सु करी शके त गुजरात और वडोद्रा में भी कोरोना की केस लगातार बढ़ रहे हैं ऐसे में वडोद्रा शहर में कोरोना की स्थिती पर म्यूंसिपल कमिश्नर ने एक रिव्यू बैठक लेकर कोरोना संग्रमन रोकने की रणनीती पर विचारवे मर्ष किया पूरे राजे में कोरोना केस लगातार बढ़ रहे हैं जिस पर अब सकती बरतना राजसरकार ने शुरू कर दिया है रातरी कर्फ्यू की अवधी भी दो खंटे बढ़ा दी गई है एहमदाबाद में बाग बगीचे प्राणी संग्रहालाई कांकरिया तालाब इत्यादी ब आचाएगा आपना वडोदरा शेहर मां पन तोडूक सामान्य रिते सामान्य वधारों थायू चे कोरोना केस समा एटले आमें बदा ने विनंती करिये चे की मास्क और सोशिल डिस्टंसिंग जालवी राके पालन करें कोविड गाइडलेंज अनि आजे सवारती बाग भगी स्थानिय स्वराच चुनाओ के तहत पिछले दिनों ही पंचायत और पालिका के चुनाओ कराए गए हैं और अब पंचायत और पालिकाओं में पदाधिकारियों की नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है जिला पंचायत और तालोगा बंचायत के चुनाओ कुछ दिनों पहले ही संपन हुए हैं जसके बाद नए बोर्ड के गठन की प्रक्रिया की गई इस मौके पर समासावली रोड पर जिला पास्पा कारेलाई में जिला पंचायत अध्यक्ष उपाध्यक्ष के नामों का एलान जिलाद्ध्यक्ष अश्विन पटेल के द्वारा किया गया और चुनेगैफ जन्पतिनीध्यों का इस मौके पर समान भी किया गया आज रोज भार्तिय जन्ता पक्ष्णा वडोद्रा जिल्ला ना प्रमुक उप्रमुक कारोबरी अध्यक्ष नेता पार्डी नेता अन्य डंडक ये बदानी वर्नी करवामा आई छे ने प्रमुक तरिके हिसोग भई राहाजिवः परड़ल उप्रमुक तरिके मनिया मोहन भई प्रमा प्यार पचाठी पार्डी ना कारोबरि अध्यक्ष निके स्रीशियंद्र के स्थदाहश है परमार ने नेता अन्य तरिके मत्हुर भई राथ has आप पांच आजे हमें डिखलेर करें शेना में पारडी अत्तेरे पन्विश्वास मुखिने कारोबारी अद्यक्स नी जाबदारी सोपी जे इवा मोर्चान अंदर प्रमुख तरीके नी जे जाबदारी माहा असतत दोड़्या छे औने हमारा मुरभी वडिल औने चुनाओ में नर्दा जिला में भारतिय जंता पार्टी ने बड़ी जीत हासल की थी दर्वदा के प्रांत अधिकारी केड़ी भगत की अध्यक्षता में आज पाली का सभाखर्ण में अध्यक्ष उपाथ्यक्ष चुनाओ के लिए एक बैठा कायोचित की गई राश पीपला पालीक अध्यक्ष के रूप में कुल्दिप सिंकोहिल उपाथ्यक्ष के रूप में हैमत माची कारेकारी चेर्मन सपना वसावा पक्ष की नेता के रूप में विरिंदर सिंह गोहिल और दंडख के लिए काजल पतेल निर्वरोध जीते हैं अने कोई पन भेदबाव अगर जे पन प्रस्णों छे तेनों तरन्त हल करी से। अने कोई प्रमुख माते मरू एटले के डॉक्टर शीताले इस महरावनी पसंद की करवा माईएचे। निर्दलिय प्रतियाशी विजेता बने थे। तालो का बंचायत के लिए अध्यक्ष उपात्यक्ष का चुनाव कलायो जित होगा जिसकी तैयारियां आहाट संपन की गई। भारतिय जन्ता पार्टी ना आदेश अनुसा अमें सावली तालो का पंचायत ना प्रमुख उप्रमुख ने चुछने पक्रियाशी विजेता बने थे। पार्टी ना आदेश मुझब, पार्टी ए खिरिप भी नरट भी भी भारोट अनुसा प्रमुख नरी के पसंद की करी से अनुस प्रमुख नरी के रिखा बें दिर्मेंदर से शोलग भी निमुरुख करें से। डभोई तालुका पंचराथ में भारतिय जन्ता पार्टी 20 में से 13 बैठक पर विजेता बनी थी, 5 सीट कॉंग्रेस और 2 सीट नर्दलिय के पाले में आई थी। स्रामे पक्स दियाप पक्स अमें 5 कॉंग्रेस चे त्यारे बन्ने बैठर को प्रमुख प्रमुख भारतिय जन्ता पक्स ना उमेदवारों सर्वानु मतें आवी जसे नावती काले काईदे सम्ने मिटिंग वा यहनी कुर्शना करवा माउस है। जगड़या तालुका पंचायत में भी अध्यक्ष उपाध्यक्ष का चुनाव किया गया। स्थानी स्वराज की चुनाव खत्म होते ही अब अध्यक्ष उपाध्यक्ष की नियुक्ति शिरू करती गई है। जगड़या तालुका पंचायत में भारतिय जन्ता पार्टी का शाशन है और यहां अध्यक्ष के रूप में रीना वसावा और उपाध्यक्ष के रूप में प्रकाश देसाई को सर्वस समंती से नियुक्त किया गया है। जगड़या तानोका थाशन है। भारतिय जन्ता पाक शने ओगणी से ओगनी सुमेद्वार ओपर जे विश्वास्भू की तालुका पंचायत में भगोजे लेरावयो जगड़या तालुका थामाम जन्ता में आपणी बगर्वार्टी करें चूटाह लाग तने थाए प्रम गोध्रा नगरपारिका में भी आज अध्यक्ष उपाध्यक्ष की चैन प्रक्रिया शुरू की गई गोध्रा प्रांध अधिकारी की अध्यक्षता में चुस्त पुलिस बंदोबस के बीच इस चुनाव को आयोजत किया गया लेकिन इसी बीच यहां भारतिय जंदा पार्टी त्वारा अध्यक्ष उपाध्यक्ष के लिए कोई दावेदारी नहीं की गई जिसके चलते निर्दलियों का शाशन यहां कायम हुआ है AI-MIM के साथ सदस्यों की सहायता से निर्दलिय उमीद् वारों ने गोध्रा नगरपाले का कि सत्ता संभाली है यह अध्यक्ष के रूप में संजय सोनी की नियूकती हुई है प्रमुग ने उप्रमुग बीनेली जायर थे है जे गोद्रानों विकास करी शुँ यह वो खांतर ही यापूँ शुँ लेटिस्ट खबरों के लिए यूही देखते रही है वियनेम न्यूज और हाँ वियनेम टीवी की यूचूब चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ इस बेल आइकन को दबाना ना फूले इसे प्रेस करते ही आपको मिलेगी वियनेम टीवी यूचूब चैनल की सारी नोटिफिकेशन और आप रहेंगे खबरों से अपडेटेड बीनेम के समाचारा आप रोज रात 9 बजे फेस्बुक और यूचूब पर लाइव भ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि वियनेम के अपडेट दिन भर आपको मिलते रहें देखते रही वियनेम जुड़े रहें वियनेम के साथ नमस्कार